भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो ने सोमवार को कहा कि जीएसएलवी-एफ12 ने नौवहन उपग्रह एनवीएस-01 को सफलतापूर्वक उसकी कक्षा में स्थापित कर दिया है। चेन्नई से करीब 130 किलोमीटर दूर श्रीहरिकोटा अंतरिक्ष केंद्र के दूसरे लॉन्च पैड से इक्यावन दशमलव सात मीटर लंबे रॉकेट को प्रक्षेपित किया गया। ये सुबह दस बजकर बयालीस मिनट पर साफ आसमान में लक्ष्य की ओर रवाना हुआ।
The earlier 4 meter fairings, we had anomalies, not because of PLF, but because of uh, some other reasons in the other systems. Now, with the 4 meter PLF, GSLV has the capability to launch bigger payloads and provide them a better aerodynamic environment.
प्रक्षेपण के कुछ मिनट बाद रॉकेट ने 2232 किलो वजनी एनवीएस-01 नौवहन उपग्रह को लगभग दो सौ इक्यावन किलोमीटर की ऊंचाई पर कक्ष में स्थापित किया। एनवीएस-01 अपने साथ एल वन, एल फाइव और एस बैंड उपकरण लेकर गया है। पहले के मुकाबले दूसरी पीढ़ी के उपग्रह में स्वदेशी रूप से विकसित रुबिडियम परमाणु घड़ी भी होगी। इसरो ने कहा कि यह पहली बार है जब स्वदेशी रूप से विकसित रुबिडियम परमाणु घड़ी का सोमवार के प्रक्षेपण में इस्तेमाल किया गया।
NavIC satellite NVS-01 is the second generation of uh, navigation satellite with uh, additional capabilities that we have already brought into this satellite constellation, uh, where we make the signals more secure. We made more a civilian frequency band L1 and also introduced our, our atomic clock, which is uh, designed and developed by Space Application Center ISRO. And this is one of the five series of satellites in this new configuration that are to be launched.
दूसरी पीढ़ी की इस नौवहन उपग्रह श्रृंखला को अहम प्रक्षेपण माना जा रहा है, क्योंकि इससे नाविक सेवाओं की निरंतरता तय होगी और ये उपग्रह भारत और आसपास लगभग 1500 किलोमीटर इलाके में सीधे समय से जुड़ी सेवाएं देगा। इसरो ने खास तौर पर नागरिक उड्डयन और सैन्य जरूरत के संबंध में देश की स्थिति, नेविगेशन और समय की जरूरतों को पूरा करने के लिए नाविक प्रणाली विकसित की है। इससे हवाई और समुद्री नेविगेशन, सटीक कृषि और मोबाइल उपकरणों समेत समुद्री मत्स्य पालन में जगह और समय की सही जानकारी मिल सकेगी।